सुप्रभात छात्रों, मैं Supriya Kumari, कक्षा सातवीं की पाठ्यपुस्तिका पलाश का प्रथम पाठ पढ़ाने जा रही हूँ, जो एक कविता है, जीवन नहीं मरा करता। ये कविता लिखा है गोपाल दास नीरज जी ने। इस कविता में कवि ने मनुष्य को आशावादी बनने के लिए प्रेरित किया है। उन्होंने कहा है, मनुष्य को जीवन में कभी भी निराश नहीं होना चाहिए। कुछ पंक्तियों में इन्होंने कहा है, छिप छिप अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ लुटाने वालों, कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। कवि ने कहा है, कुछ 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 लोग जब उनके सपने पूरे नहीं होते हैं, उनकी इच्छाएँ, उनके कार्य जब पूरे नहीं होते हैं, तब वे छिप छिप करके आँसू बहाते हैं। मोती रूपी आँसू को वे व्यर्थ लुटाते हैं। कवि ने कहा कि क्या हुआ अगर जीवन में कुछ सपने पूरे नहीं हुए तो? ऐसे में क्या जीवन मर जाता है? नहीं मरता है। ऐसे में जब हमारे सपने पूरे नहीं होते हैं तो जीवन नहीं मरा करता है, लेकिन जीवन में कष्ट होता है। तो जीवन में कष्ट ना हो, इसके लिए हमें आशावादी होना चाहिए। जीवन में निराश नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। क्या हुआ कुछ सपने पूरे नहीं हुए तो? हमें आगे के लिए कोशिश करते रहना चाहिए, इसलिए निराश बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कवि ने आगे कहा है, सपना क्या है? कवि ने यह प्रश्न किया है, सपना क्या है? इन्होंने कहा है, नयन सेज पर सोया हुआ आँख का पानी और टूटना है उसका ज्यों, जागे कच्ची नींद जवानी। कवि ने कहा है, सपना क्या है? इन्होंने प्रश्न भी किया है कवि ने और उत्तर भी दिया है। इन्होंने कहा है, सपना वो है जो नयन रूपी सेज में, नयन रूपी बिस्तर में जब हमारी आँखें या आँख का पानी जब सोया रहता है या आँख का पानी जब स्थिर रहता है या फिर सोते हुए हमारी जब आँखें बंद रहती है और सोते हुए जब हम कोई सपना देखते हैं या फिर एक क्षणिक भ्रम जब हम, हमें होता है, उसे सपना कहते हैं।
तो इन्होंने कहा है कि जिस प्रकार नयन रूपी बिस्तर में आँख हमारी सोई रहती है, आँख का पानी स्थिर रहता है और जब हम कच्चे नींद में जाग जाते हैं तो हमारे हमारे आँख से पानी आने लगता है। आप देखेंगे जब आप कच्ची नींद से जागेंगे तो आपके आँख से पानी आने लगते हैं। सपना भी बिल्कुल उसी तरह से है। जब हम नींद में सोए रहते हैं और जब हम कोई सपना देखते हैं, अर्थात वो हमारा सपना नहीं होता है, वो क्षणिक क्षणिक भ्रम रहता है। एक क्षण के लिए वो हमारे मन में भ्रम आ जाता है। तो कवि ने कहा है कि रात को सोते समय जब हम, हमारी आँखें स्थिर रहती है, आँख का पानी स्थिर रहता है, जब सोए हुए समय में, सोते समय में कोई कल्पना करते हैं तो वो हमारे लिए सपना है। उन्होंने कहा है, और टूटना है उसका ज्यों, जागे कच्ची नींद जवानी। जिस प्रकार कच्ची नींद में हमारी आँखें खुल जाती है, आँख से पानी आने लगता है, उसी प्रकार कच्चे, उसी प्रकार जागे कच्ची नींद जवानी। गीली उम्र बनाने वालों, डूबे बिना नहाने वालों, कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है। उन्होंने कहा है गीली उम्र बनाने वालों, अर्थात कम उम्र में या उम्र की परिपक्वता जब हमारे जीवन में नहीं होती है, उम्र परिपक्व अर्थात जब हम कच्चे उम्र में रहते हैं तो कुछ ऐसे सपने देखते हैं, लगता है पूरे हो जाएँ, जल्दी पूरे हो जाएँ। इसलिए यहाँ पर कवि ने कच्ची नींद जवानी का प्रयोग किया है। जिस प्रकार हमारे सपने सोते सोते समय देखते हैं और जागने से नींद टूट जाती है, उसी प्रकार कम उम्र में जब कोई सपना देखते हैं तो लगता है कि ये सपना हमारा जल्दी पूरा हो जाए। डूबे बिना नहाने वालों, अर्थात बिना मेहनत किए। कवि ने कहा है कि कच्चे उम्र के लोग जो होते हैं वे बिना मेहनत के के ही सब कुछ पाना चाहते हैं। गीली उम्र बनाने वालों, डूबे बिना नहाने वालों। अगर हमें नहाना है तो पानी में डूबना पड़ता है, पानी में पैर रखना पड़ता है। उसी प्रकार अगर हमारे सपने हैं, जीवन में कुछ सपने हैं, उन्हें पूरा करने के लिए हमारे हमें एकाग्रचित होना पड़ता है, हमें मेहनत करनी पड़ती है। इसीलिए कवि ने कहा है, गीली उम्र बनाने वालों, डूबे बिना नहाने वालों, कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है। जिस प्रकार सावन माह में कुछ पानी की बूंदें जब बह जाती है, व्यर्थ चली जाती है तो सावन मरा नहीं करता है, अर्थात सावन निराश नहीं होता है कि भाई हमारा कुछ पानी जो है बह गया, वो निराश नहीं होता है, बल्कि आगे की ओर वो बढ़ते जाता है। सावन का जो चक्र होता है, बारिश का समय होता है, वो वो अपना चक्र जो है सावन पूरा कर लेता है। इसलिए इन्होंने कहा है, गीली उम्र बनाने वालों, डूबे बिना नहाने वालों, कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है। इसी प्रकार जब सावन अफसोस नहीं जताता है कुछ पानी के बह जाने से तो हमें भी हमारे कार्य जब कुछ पूरे नहीं हो पाते हैं तो हमें भी निराश नहीं होना चाहिए। हमें आशावादी बनकर जीना चाहिए। तो बच्चों, आज मैंने ये कविता आप लोगों को बताई, इसका भावार्थ बताया। उम्मीद करती हूँ आप इस कविता की पंक्तियों के भावार्थ को आप बार बार सुनेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। मैंने इस कविता की पंक्तियों का मैंने भावार्थ भी लिखा है। भावार्थ मैं इसके साथ आपको भेज रही हूँ। इस कविता के कुछ प्रश्न हैं जो आपके पाठ्य पुस्तक में हैं। मैं उस कुछ, उसके कुछ प्रश्न का उत्तर भी लिख करके भेज रही हूँ। आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। कुछ प्रश्न मैं आपके अभ्यास के लिए छोड़ रही हूँ, इसे आप पूरा करेंगे। भावार्थ लिखने का तरीका मैंने लिखा है, उसे भी आप लिखेंगे। और बाकी जो भावार्थ बचे हैं कविता में, कविता इस कविता के अंत में जो प्रश्न दिए गए हैं उसके कुछ भावार्थ बचे हैं, उसको आप पूरा करेंगे, अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। और कुछ कठिन शब्दार्थ मैंने इस कविता में आपको सुनाया भावार्थ के माध्यम से। अर्थ बताने के समय आप उसे अपनी उत्तर पुस्तिका में उतारेंगे। आप अपनी हिंदी की अलग से उत्तर पुस्तिका किए होंगे, बनाए होंगे, आप उसी में इसको उतारेंगे और भावार्थ को आप निरंतर सुनेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे और उसको समझने का प्रयास करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आगे की पंक्तियाँ अगली कक्षा में पढ़ाऊँगी। धन्यवाद।